है यहां पर आज हम लोग अपने 10th standard के probability का last practice set करने वाले है इस इस इंपॉर्टेंट प्रेक्टिस सेट इन दिस चैप्टर तो यहां पर आज जो हम एक topic पढने वाले है इस probability of an event यहां पर probability of an event क्या होता है यह सबसे important topic है probability of an event इसका मतलब क्या होता है students यहां पर इसका definition दिया हुआ है in mathematical language when possibility of an expected event is expressed in number it is called as probability यानि यहां पर हमने जो experiment किया है उसका event का हमें क्या find करना है possibility find करना है जैसे यहां पर अगर मैं example ले लूँ कि हमारा जो experiment है वो कुछ इस तरह से है कि एक जो है box है उसके अंदर five balls है जिसके अंदर से three balls जो है वो white color के है और two balls जो है वो black color के है तो यहां पर अगर हमारा event हमें बोलेगा कि let a be the event that you draw a white ball यानि हम जबी भी हाथ दालेंगे तो white ball निकलेगा तो यहां पर possibilities कितनी है three होगी क्योंकि तीन white ball है तो यहां event है a three white ball draw करने का उसका हमें क्या find करना है probability इसे ही हम क्या कहते है probability of an event कहते है अब यह probability जो है वो हम fraction में denote कर सकते है या फिर percentage में दोनों चीजों में हम denote कर सकते है ठीक है तो यहां पर example को आपके सामने लिखूँ तो हम कैसे लिखेंगे यहां पर हमारा जो sample space होगा अगर experiment का तो white ball कितने है w1, w2, w3 हमारे तीन white ball है और b1, b2 हमारे दो black ball ह यह 5 ball है तो हमारा n of s क्या है यहां पर 5 है है ना sample points क्या है हमारे 5 है अब यहां पर हमें event क्या बोलावा है let a be the event that we draw a white ball यानि हमने white ball को क्या किया draw किया तो यहां पर हमारा a क्या होगा a होगा हमारा w1, w2 और w3 है ना तीन white ball निकलेंगे तो यहां पर हमारा n of a क्या हो जाएगा 3 तो यहां तक हमने पिछले exercise तक पढ़ लिया अब हमें क्या find करना है probability of event a अगर हमें क्या करना है find करना है तो उसका formula क्या है of sample points of event a upon number of space ठीक है तो यहां पर यह क्या हम find कर रहे है probability of a जिसे हम ऐसे लिखेंगे capital p और अंदर bracket में हमारा event जो भी event होगा चाहे a हो b हो या c हो तो p of a is equal to number of sample point of event a number of sample sample space तो यहां पर हमारा क्या होगा n of a upon n of s हो जाएगा तो हमारा n of a क्या है 3 है और हमारा n of s क्या है 5 है ठीक है तो यहां पर 3 upon 5 जो है वो क्या है हमारा probability of a है यह fraction form में हो गया अगर हमें question में बोला हुआ होगा कि percentage form में करना है तो बस एक छोटी सी चीज करना है कि हमें इसे multiply by 100 कर देना है तो यह क्या हो जाएगा 520 जा तो यहां पर क्या हो जाएगा 60% तो हम कह सकते हैं कि यहां पर probability of event a क्या है या तो 3 upon 5 है या तो 60% probability है कि हमें क्या होगा white ball निकल यह हमें पूरा नहीं लिखना होता हमेशा हमें बस यह लिखना होता है कुछ इस तरह से probability of event a is equal to n of a upon n of s अब इसमें यहां पर एक चीज याद रखने वाली है कि n of s जो है वो हमेशा denominator में होगा तो n of s जो है वो यहां पर 5 है ठीक है n of a क्या आया है 3 आया है तो हमें जो fraction आ रहा है वो क्या रहा है 3 upon 5 probability of a जो है वो 0 होगा या 0 से 1 के बीच में होगा 1 से बड़ा अगर आपको कभी भी probability आ रहा है कोई भी event का तो समझ जाए students की आपका answer जो है वो wrong है क्योंकि यहां पर अगर मैं बोलता हूं कि मुझे 1 से जादा probability आ रही है जैसे मैं अगर बोलता है number of sample space, point of events जो है वो number of sample space से बड़ा हो रहा है यानि अगर हमें 5 ball है box में तो हम क्या कर रहे है उसमें से 6 balls निकाल रहे है जो के possible नहीं है इसलिए हमारा answer अगर 1 से जादा आता है तो वो wrong है students तो यह बात बिलकुल याद रखिएगा 1 से बड़ा नहीं होना चाहिए और 100% स बीच में होगा और अगर हम fraction में देखेंगे तो वो या तो equal to 0, 0 से बड़ा या equal to 1 या 1 से छोटा, 1 से बड़ा हमें कभी भी answer नहीं आएगा तो यह सारी चीज़ें हमें समझनी थी, आए स्टार्ट करते हैं विताबर practice set 5.4 जो के बहुत ही आसान practice set है और board के point of view से बहुत important, यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं विताबर practice set 5.4 यहाँ पर हमारा first question क्या है, if two coins are tossed, find the probability of the following, सबसे पहले क्या बुलावाए, getting one head and getting no head, यह हमें दो probabilities दी भी है, तो यहाँ पर हम अपना solution स्टार्ट करेंगे, सबसे पहले हमें क्या find करना है, हमें sample space find करना है, तो हम क्या ल होगा, that two coins are tossed, है न, यह हमारा random experiment होगा, तो यहाँ पर इसका sample space कुछ इस तरह से आएगा, हमारे दो coins है, तो HH, HT, TH और TT, यह हमारा sample space हो गया, और यह हमारा sample point हो गया, ठीक है, अब यहाँ पर हम अपने event की तरफ आते हैं, getting at least one head, तो यहाँ पर हमें कोई भी नहीं दिया हुआ है, कि यह A है या B है या C है, तो यहाँ पर हम खुछ से event को नाम देंगे, तो हमें let लिखना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, let event A, B, क्या getting, getting at least one head, ठीक है, at least one head का मतलब क्या होता है, students, कम से कम है न, at least का मतलब होता है, कम से कम एक head, यानि कम से कम, एक head, यानि दो head भी चलेगा, तीन head भी चलेगा, चार head भी चलेगा, एक से जादा, तो यहाँ पर एक भी include होगा, और एक से जादा, तो यहाँ पर हमारा यह आएगा, यह आएगा और यह आएगा, टी टी नहीं आएगा, क्यूकि उसमें एक भी head नहीं है, तो यह यहां पर हमारा A क्या हो जाएगा HH, HT और TH, ठीक है, यह हमारा A हो गया, N of A क्या होगा हमारा 3 होगा, ठीक है, लेकिन हमें क्या बुलावा है, probability find करना है, तो हमारा next step क्या होगा, P of A is equal to N of A upon N of S, यह हमारा formula है जो अभी हमने पड़ा, तो यहां पर क्या हो जाएगा, 3 upon 4, ठ ठीक है, 3 upon 4, तो यहां पर हम क्या लिख देंगे, probability of A is equal to 3 upon 4 और उसे हम कर देंगे इस तरह से highlight, ठीक है, आईए अब next देखते हैं, next हमें क्या बुलावा है, getting no head, यहारे एक भी head नहीं चाहिए, तो एक भी head तो सिर्फ इसमें है, तो यहां पर हम लिखेंगे सबसे पहले, let B be the event that getting no head, ठीक है, एक भी head हमें नहीं चाहिए, तो यहां पर क्या होगा, B is equal to tt होगा, क्योंकि यही एक ऐसा है, जिसमें head नहीं है, n of B will be what, 1, और P of B हमारा क्या हो जाएगा, n of B upon n of S, that is nothing but 1 upon 4, तो P of B हमारा क्या हो जाएगा, 1 upon 4, तो इस तरह से हमारा यह first sum बहुत ही आसानी से खतम होता है, students, बस हमें सिर्फ इतना ही करना है, यहां तक हमने अपने पिछले exercise में पढ़ा था, बस यह एक step बढ़ाना है, that is P is equal to n of A upon n of S, तो यहां पर आईए second sum, तो यहां पर हमारा second size rolled का और हमारा n of S क्या है, 36, तो आईए, यहां पर हम start करते हैं, वितावा first event, यहां पर क्या है हमारा first event, the sum of the digit on the upper faces is at least 10, यानि हम add करेंगे, तो हमें क्या answer आना चाहिए, कम से कम 10 आना चाहिए, 10 से जादा भी चलेगा, तो यहां पर हमने वही पिछली बार जैसे किया था यह वाला जो हमारा diagonal है, इस तरह से, यह वाला जो diagonal है, 64, 55, 46, यह सब 10 है, इसके उपर 9, 8, 7, 6 आ रहा है, तो वो सब हमारे काम का नहीं है, यह जो पूरा diagonal है, इसके नीचे वाले number सारे हमारे काम के हैं, तो यहां पर हम वही लिखेंगे, let A be the event that, ठीक है, अब यहां पर हम let A be the event that, the sum of the digit on the upper phase is at least 10, ठीक है, यह लिखना important है हमें, तो हमारा event क्या है, A है, तो यहां पर हम क्या लिखेंगे, is equal to, सबसे पहले, 64, 55, और 46, यह हमने लिख लिया, फिर उसके बाद 65, 56, और 66, ठीक है, यह हमारा हो गया, अब यहां पर हम देख सकते हैं, कितना है, A क्या है, 6 होगा, तो यहां पर हम लिख देंगे, N of A is equal to 6, तो probability of A क्या होगा हमारा, N of A upon N of S, that is nothing but 6 upon 36, अब यहां पर याद रखे, students, हमें 6 upon 36 पे नहीं छोड़ना है, इसे reduce भी करना है, that is 1 upon 6, तो यह हमारा probability होगा, इसे हम highlight कर देंगे, ठीक है, next हमारा क्या है, next is our, the sum of the digit on the upper faces 33, यानि, दोनों को add करके हमें कितना answer आना चाहिए, 33 आना चाहिए, तो यहां पर हम देख सकते हैं, कि दोनों को जब हम add करेंगे, तो जादा से जादा हमें 12 आ सकता है, तो यहां पर यह possible नहीं है, तो सबसे पहले हम लिखेंगे, let B be the event, और यह पूरा हम पूरा complete करेंग उसके बाद हमारा B क्या हो जाएगा, इस तरह से खाली रहेगा, याद रखें, उसके अंदर हम कुछ भी नहीं लिखेंगे, बहुत सारे students जो है, वहां पर हम 0 भी नहीं लिखेंगे, ठीक है, तो यहां पर हमारा N of B क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, that is probability of B is N of B upon N of S, that is nothing but 0 1, 36 जो के 0 आएगा, तो यहां पर probability of B क्या हो जाएगा हमारा, सीधा सीधा, थर्ड हमारा event क्या है, the digit on the first die is greater than the digit on the second die, यानि इसका मतलब क्या students की जो first die पे जो digit है, वो क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, आगे वाले die से, यानि यह वाला जो number है, यह 2, यह 1 से क्या है, बड़ा है, तो यह हमारी requirement को पूरा कर रहा है, 2, 2 है, तो यह दोनों तो equal है, बड़ा नहीं है, तो यह नहीं आएगा, अब हम अगर 2, 3 देखेंगे, तो यह छोटा हो गया, तो यह भी हमारे requirement का नहीं है, 1, 1 भी नहीं होगा, क्योंकि यह equal है, तो यह पूरी ही line नहीं यहां पर तो यहां पर 32 आएगा ठीक है 33 नहीं आएगा 43 आएगा 54 आएगा 65 तो हम जैसे कि देख सकते हैं कि यह वाला डाइंगल उसके नीचे हम देखेंगे तो फॉर्स डाय हमेशा हमारा क्या है बड़ा है 313241424351525354616263665 है ना तो यहां पर हमारे जो फॉर्स डाय वाले नंबर है वो रहे हैं यह वाले निंचे वाले जितने भी हमारे नंबर से वह सब हमारे कि में आएंगे तो यहां पर हम अपना लेट इवेंट C B इस तरह से लिखेंगे और हमारा पूरा इवेंट हम लिखेंगे यहां पर हम देख सकते हैं कि कितने नंबर आएंगे हमारे 123456789 10 11 12 13 14 15 तो यहां पर हमारा n क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा probability of c क्या होगा n of c upon n of s that is 15 upon 36 तो यह भी आगे रेडियूस होगा 3 5s of 15 3 12s तो यहां पर आएगा 5 upon 12 तो यह हमारी probability है that is probability of event c तो इस तरह से हमारा second sum complete होता है आई थर्ड सम देखते हैं तो आई शुन से यहां पर हम अपना third sum देख लेते हैं third sum क्या है हमारा there are 15 tickets in a box यानि एक box है जिसके अंदर क्या है 15 tickets है each bearing one of the number from 1 to 15 यानि 15 cards रखे वे हैं 15 tickets रखी वी हैं और उसमें numbers कितने लिखे वे हैं 1 से लेके 15 तक उसमें numbers लिखे वे हैं तो यहां पर हम अपना sample space लिख लेते हैं सबसे पहले हम क्या लिखेंगे लेट रेंडम एक्सपेरिमेंट बी क्या लिए बोला हुआ हमें that one card is drawn from 15 tickets in a box ठीक है 15 tickets और number क्या लिखा हुआ है वहां पर इच बेरिंग इच बेरिंग नंबर फ्रॉम वन तो फिफ्टी तो इस तरह से students हमें यह पूरा लिखना पड़ेगा कि हमें जो एक्सपेरिमेंट डिया हुआ है रेंडम एक्सपेरिमेंट वह है क्या फिर उसका हम सेंपल स्पेस लिखेंगे तो यहां पर हमारा ब्सक्राइब मारा सेंपल स्पेस हो जाए गा और अमल वेटर और इमेंट किया हुआ है उसने इवन नंबर यानि हमारा क्या है लेट इवेंट एबी इडए इट इट शोगुर्स के इवन नंबर धिकले एएँए इवन नंब्बर यहां पर मारा क्या क्या हो जाएगा student 2 से start होगा 2 4 6 8 10 12 और 14 इसके अलावा और को even numbers नहीं होंगे तो यहां पर कितना हो गया हमारा 7 हो गया तो n of a क्या हो जाएगा हमारा 7 p of a हमारा हो जाएगा that is 7 upon 15 ठीक है यह इसके आगे solve नहीं होगा तो यही हमारा final answer है अब next देखते हैं के second वाला क्या है shows a number which is multiple of 5 तो यहां पर वापस से हम पूरा let b be the event that पूरा लिखेंगे और b हमारा क्या होगा multiple of 5 यानि 5 10 और 15 यह तीन number आएगे तो यहां पर हम लिख देंगे 5 10 और 15 तो हमारा n of b क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा probability of b will be n of b upon n of s that is nothing but 3 upon 15 तो यहां पर हमारा 1 upon 5 आएगा probability तो यहां पर हमारा यह sum खतम होता है बहुत ही आसान sum था आएगे fourth sum तो यह fourth sum देख लेते हैं हमारा fourth sum क्या है a two digit number is formed with digits 23579 without repetition ठीक है तो यहां पर हमें two digits number बनाने है है जो digit हमें दिये हुए है without repetition तो यहां पर पहले सबसे पहले हम digits लिख लेते हैं क्या-क्या है two three five seven और nine ठीक है यह हमारे पांच digit है इसे यूज़ करके हमें क्या करना है two digits number तो यहां पर सबसे पहले तो हम लिखेंगे यहां पर हमारा हम स्टार्ट करते हैं हमें पता है कि कैसे होता है two three two five two seven और two nine यह हमारे ट्रिक है two two नहीं होगा क्योंकि without repetition बोला है तो इस पर हमें ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि repetition के allowance हमें दी हुई है कि नहीं अगर दी हुई है तो numbers 22 से start होंगे लेकिन यहां पर नहीं दी हुई है इसलिए हम 23 से start कर रहें तो यहां पर हम देख सकते है one two three four one two three four five तो यहां पर हमारा n of s क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा ठीक है तो आएए events परते है हमारा first event हमें क्या दिया हुआ है an odd number ठीक है तो इसकी probability हमें find करना है तो वही हम लिखेंगे पूरा let a be the event that वह पूरा आप लिख लीजेगा यह क्या बुलावा है shows यहां पर हमें एक क्या बुलावा है an odd number यान यह odd number 35 है 37 39 है 52 वापसे नहीं है 53 है 57 है 59 है फिर उसके बाद 72 नहीं है 73 75 79 है उसके बाद 93 94 95 है ठीक है तो यहां पर इस तरह से यह हमारा event हो गया और n of a क्या हो जाएगा 1 2 3 4 1 2 3 4 16 होगा तो यहां पर हमारा probability of a क्या हो जाएगा n of a upon n of s ठीक है तो यहां पर क्या होगा 16 upon 20 that is nothing but 4 4s are 16 4 5 is a 4 5 is a 20 तो यहां पर हमारा answer आएगा 4 upon 5 जो कि probability of first event है next event क्या बोलावा है हमें multiple of 5 let be be the event पूरा तो यहां पर multiple of 5 कहां से start हो रहा हमारा 25 से फिर उसके बाद 35 okay 75 और 95 आएगा तो यहां पर हमारा n of b क्या हो जाएगा 4 तो probability of b is nothing but n of b upon n of s तो यहां पर आएगा 4 upon 20 that is nothing but 1 upon 5 तो यहां पर हमारी probability है 1 upon 5 तो आएगे 5th sum देखते हैं which is our last sum and important sum क्योंकि cards का sum देख लेते हैं a card is drawn at random from a pack of well shuffled 52 playing cards find the probability that the card drawn is an ace or a spade ठीक है तो यहां पर हमारा जो हमारा जो sample space होता है हम sample space cards का जाधा तर नहीं लिखते हैं हम सीधा जो है उसका n of s लिखते हैं sample point लिखते हैं but हमें random experiment हमारा क्या है वह लिखना पड़ेगा let the random experiment be a card is drawn at random from a pack of well shuffled 52 cards तो ऐसा हमें लिखना पड़ेगा उसके बाद हम क्या करेंगे n of s लिखेंगे तो यहां पर direct हम अपना n of s लिख देते हैं that is 52 ठीक है तो यहां पर हमारा first event क्या है उसे भी हम ऐसे लिखेंगे let a be the event यहां पर क्या बुलाए n ace तो ace हमें पता है किसे कहते है इकके को तो यहां पर हमारा जो इकका है यानि one होता है उसे हम ace कहते हैं इकका कहते हैं तो यहां पर हमारे ace कितने होते हैं चार होते हैं है na spade का होगा club का होगा heart का होगा diamond का होगा चारों में एके क्या होते हैं, एस होते हैं, तो यहां पर हमारा सीधा हम, यहां पर भी हम सीधा हमारा n of a लिखेंगे, that is 4, तो probability of a क्या हो जाएगा, upon n of s हो जाएगा, that is 4 upon 52, तो यहां पर यह क्या होगा, 2 upon 26, 1 upon 13, तो यहां पर हमारा answer आएगा, 1 upon 13, first वाले का, ठीक है, second व तो वापस से हम let be लिखेंगे पूरा, और spade कितने होते हैं, यहां पर हमें पता है, कि spade के 13 cards, diamond के 13 cards, heart के 13 cards होते हैं न, सारे cards होते हैं, वो 13 13 होते हैं, तो यहां पर हमें a spade गोला, यानि कोई भी card चलेगा, spade गा, तो यहां पे हमारे points कितने होंगे हमारे 13 होंगे तो यहां पे हमारी probability होगी n of b upon n of s that is 13 upon 52 that is 1 upon 4 तो यहां पे हमारी probability of getting a spade is what 1 upon 4 तो यहां पे हमारा यह sum और यह practice set यहीं पे खतम होता है including our probability chapter तो बहुत ही आसानी से हमने अपना probability chapter भी खतम कर लिया अगर आपको कोई भी doubt है कोई भी sum में चाहे वो probability हो financial planning हो या कोई भी chapter हो तो आप हमें नीचे comment कर सकते हैं या आप हमें अपने sums का photo कीच कर भेज सकते हैं जो भी आपको नहीं आ रहे हैं हम उसका जल्दी से जल्दी आपको solution भेजने की कोशिश करेंगे और आप हम इंस्ट्राग्राम पर भी जरूर फॉलो करें तैंक यू फो वाचिंग दे स्मार्ट बॉक्स